दोस्तों, आज जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो फिर से Tabish Khair का work howtofightislamistterrorfromthemissionary position के ऊपर रहेगा। तो इसके पहले मैंने ऑलरेडी दो वीडियो बना दिया है इस, इस वर्क के ऊपर, इस नोवेल के ऊपर। तो अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप जाकर इस चैनल पर देख सकते हो, मैंने जस्ट इसके पहले ही अपलोड किया है। तो इस वीडियो में हम इस बुक का चौथा पार्ट डिस्कस करेंगे, ठीक है, जिसका कि नाम है great Claus and little Claus. तो ये इस बुक का चौथा पार्ट है और ये उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। मुझे इस, इस पार्ट से कुछ ज़्यादा चीज़ हम चीज़ मिली नहीं बताने के लिए। तो हाँ, एक दो इंसिडेंट, यानी कि दो इंसिडेंट है जो मुझे इम्पोर्टेंट लगा, जो मुझे बताना चाहिए, मुझे लगा कि ये मुझे बताना चाहिए इस पार्ट में, तो मैंने उस पर ये वीडियो को डाला है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को हम लोग और आगे बढ़ाते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि, अ, इसमें तीन कैरेक्टर हैं, रवि, तबीस और करीम। और जो कुछ इसमें जो तीन और कैरेक्टर इस पार्ट में मिलेंगे आपको वो है क्लॉज, परनील और हंस। तो क्लॉज जो है वो एक डॉक्टर है और परनील का हस्बैंड है, और परनील जो है वो सेक्रेटरी है एक यूनिवर्सिटी में। हंस जो है वो डॉक्टर है और वो क्लॉज के दोस्त हैं, यानी कि क्लॉज और हंस जो है इस, आ, आ, ये दोनों दोस्त हैं और परनील, परनील जो है वो उनकी वाइफ है। तो दोस्तों होता क्या है कि जब ये चैप्टर स्टार्ट होता है ग्रेट क्लॉज और लिटिल क्लॉज, तो इसमें तबीस जो होते हैं वो अपने अपार्टमेंट के अगल-बगल जो फ्लैट है और जो अपार्टमेंट है उसके बारे में बताते हैं कि उसमें कैसे लोग रह रहे हैं, उसका वातावरण क्या है, वहाँ लोग कैसे हैं। और फिर उसके बाद वो रवि का जो थीसिस पेपर है, जो पीएचडी में रवि लिख रहा था, उसके बारे में वो बात करते हैं कि रवि जो यूजुअली है वो घर में रहकर अब पीएचडी को, पीएचडी का थीसिस पेपर लिखना पसंद करता है, लेकिन तबीस जो है वो बाहर जाकर कुछ काम करना पसंद करते हैं। तो यही नॉर्मल नॉर्मल बातें जो है <clears throat> वो Tabish Khair जो है इस वर्क में बताते हैं। अब दोस्तों होता क्या है कि इसमें, अ, अ, जो तबीस हैं उनको एक चीज़ से वो देखते हैं कि दो कैरेक्टर क्लॉज और परनील जो है वो सामने वाले अपार्टमेंट में बहुत दिन से रह रहे थे, बहुत दिन से, more than two decades, decades यानी कि दो दशक से ज़्यादा के टाइम से वो लोग साथ में रह रहे थे, क्लॉज और परनील। तो होता क्या है कि एक दिन क्लॉज का जन्मदिन होता है और वो आता है, अ, तबीस के पास और बोलता है कि अरे भाई, मैंने करीम भाई के लिए, अ, मुर्गा हलाल बनाया है, तो आप बता सकते हो कि वो कहाँ पे हैं? तो तबीस जो है वो बताते हैं कि नहीं, करीम भाई तो यहाँ पे नहीं है, वो बाहर चले गए हैं। तब जो क्लॉज होता है वो काफ़ी उदास होता है और उसके साथ साथ उसका दोस्त भी होता है हंस, वो भी काफ़ी उदास होता है। तभी क्लॉज के दिमाग में एक बात आता है कि अरे यार, करीम जो, अब देखिए करीम जो था वो एक सच्चा मुस्लिम था, वो दारू को, लड़की को, इन सब चीज़ को हाथ नहीं लगाता था। लेकिन तबीस जो थे वो एक मॉडर्न एज के जो एक बोल सकते हो कि मॉडर्न एज के आदमी थे, यानी कि वो लड़की के साथ अफेयर भी है, सिगरेट भी पी रहे हैं, दारू भी पी रहे हैं, कोई ऐसा चीज़ नहीं है कि अगर मैं पक्का मुसलमान हूँ तो मैं ये सब नहीं कर सकता, सारी चीज़ें कर सकता हूँ। तो ऐसा Tabish Khair का मानना था। तो क्लॉज जो होता है वो बोलता है कि ठीक है, हंस से बोलते हैं कि जाओ यार तुम दारू लाओ और हम अपने बर्थडे को सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि करीम तो घर में है नहीं। तब हंस जो है वो चला जाता है, वो दारू लेकर आता है और तबीस और रबी मिलकर उनके बर्थडे को सेलिब्रेट करते हैं। तब तबीस एक बात बोलते हैं कि आप, यानी कि क्लॉज से ये बात बोलते हैं कि आप अपने घर पे अपने फैमिली के साथ क्यों नहीं सेलिब्रेट कर रहे हो। तब क्लॉज जो है वो ये बोलते हैं कि नहीं ऐसा कोई बात नहीं है, मैं उनके साथ भी सेलिब्रेट कर लूँगा और मैं आपके साथ भी सेलिब्रेट कर लेना चाहता हूँ। तो बोलते हैं चलिए ठीक है, और वो दोनों साथ मिलकर सेलिब्रेट करते हैं। तो ये एक इंसिडेंट है जो इस चैप्टर में इम्पॉर्टेंट है। और एक दूसरा इंसिडेंट ये है कि एक लड़की होती है, उसका नाम अभी तक पता नहीं है कि वो लड़की कौन है। तो वो लड़की जो है वो उनके घर पे आती है, यानी कि करीम के घर पे आती है और रोते हुए बोलती है कि मुझे करीम भाई से मिलना है, मुझे करीम से मिलना है। तो तबीस बोलती है कि नहीं वो तो अभी यहाँ पे नहीं है, तो आप उनसे नहीं मिल सकते। तो बोलती है ठीक है, अगर वो आ जाएँ तो प्लीज़ मुझे बता दीजिएगा और प्लीज़ उनसे बोलिएगा कांटेक्ट करने के लिए। तो तबीस बोलते हैं कि ठीक है मैं बोल दूंगा। और लगभग यही चीज़ें हैं, यही दो चीज़ जो है वो इम्पोर्टेंट है इस चैप्टर में, इससे ज़्यादा कुछ और जानना नहीं है इसमें। तो इसका जो अगला पार्ट है उसमें हम देखेंगे कि कहानी किस तरीके से आगे बढ़ती है। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।